कच्चा आम मसाला ले लो, कच्चा आम मसाला, खट्टा खट्टा गर्मी में स्वाद दिलाने वाला कच्चा आम मसाला ले लो, सिर्फ दस रुपए।
अरे कुछ भी बोलो, अगर गर्मी में कच्चा आम मसाला नहीं खाया तो और क्या ही खाया, वही मजा ही आ गया ऐसे खाकर तो। बूढ़ी साधना हर रोज की तरह सड़क किनारे बैठकर कच्चा आम मसाला बेचती है। सुबह से शाम तक कच्चा आम मसाला बेचकर साधना थकी हारी शाम को अपने घर आती है।
ये क्या बिटिया, तुम दोनों अभी तक पढ़ाई कर रही हो? हाँ माँ, वो अगले हफ्ते से हमारे एग्जाम है ना, इसलिए।
दोनों बेटियों को पढ़ाई करता देख बेचारी थकी हारी साधना गर्मी में चूल्हे पर खाना बनाने लगती है और अपने हाथों से अपनी दोनों बेटियों को खाना खिलाती है।
माँ, अब आप हमें ही खाना खिलाती रहोगी या खुद भी खाओगी? मैं खा लूंगी बिटिया, पहले तुम दोनों तो खा लो।
साधना के पति मनमोहन की मृत्यु महक और राशि के बचपन में ही हो गई थी, जिसके चलते साधना ने बचपन से सड़कों और आसपास की जगह पर घूम घूम कर कच्चा आम मसाला बेचकर ही अपनी दोनों बेटियों को पाल पोस कर बड़ा किया था।
आह, मेरे जोड़े, लगता है दोबारा से जोड़ों में दर्द शुरू हो गया। दवाई खत्म हुए भी दो महीने हो चुके हैं, इस बार दवाई लानी ही पड़ेगी।
साधना अपने जोड़ों का दर्द की दवाई लाने के लिए कुछ पैसे लेती है कि तभी राशि और महक साधना के पास आती हैं।
मुझे कुछ कॉलेज की किताबें लानी हैं, थोड़े पैसे हैं मेरे पास, अगर आप थोड़े पैसे दे दोगी तो मैं किताबें ले आऊंगी। और माँ, मेरे सभी सूट पुराने हो गए, सभी सहेलियां मेरा मजाक उड़ाती हैं, मुझे कुछ नए सूट लेकर आने हैं, थोड़े से पैसे दो ना। ये लो तुम्हारी किताबों के लिए पैसे और तुम्हारे सूट के लिए। माँ तुम बहुत अच्छी हो।
साधना दर्द को सहकर अपनी दवाई के पैसे अपनी दोनों बेटियों की किताबों और कपड़ों के लिए दे देती है और चुपचाप दर्द बर्दाश्त कर लेती है।
आज तो भगवान की कृपा से थोड़ी अच्छी कमाई हो गई, आज दोनों बेटियों के लिए कुछ अच्छा सा खाने के लिए ले चलूंगी।
साधना इतना बोल रही होती है कि तभी उसके सामने एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकती है। उस गाड़ी में से एक नीरज नाम का लड़का निकलता है और उस लड़के के साथ कोई और नहीं बल्कि साधना की बड़ी बेटी राशि होती है। अपने सामने अपनी माँ और बेटी को देख दोनों ही काफी हैरान हो जाती हैं।
राशि बेटा, तू इस लड़के के साथ क्या कर रही है? तू तो कॉलेज गई थी ना, कौन है ये लड़का? माँ, इसका नाम नीरज है। मैं और नीरज एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। मैं आपको इसके बारे में बताने ही वाली थी, लेकिन आज खुद ही आपको पता चल गया। माँ, हम दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं।
आंटी आप बिल्कुल फिक्र मत करना, मैं राशि का बहुत अच्छे से ध्यान रखूंगा, उसे किसी भी चीज की कोई कमी नहीं होने दूंगा। नीरज राशि की आंखों में एक दूसरे के लिए प्यार देखकर साधना इस रिश्ते के लिए मान जाती है। नीरज काफी अमीर घर से था, इसलिए शादी में कोई भी कमी न रह जाए, साधना इस बात का काफी अच्छे से ध्यान रखती है।
साधना बहन, एक बार फिर सोच लो, तुम तो सारी जमा पूंजी अपनी बेटी की शादी में लगा रही हो। अगर सारे पैसे बेटी की शादी में लगा दोगी तो अपनी कमजोर आंखों का इलाज कैसे करवाओगी?
मेरे तो आंखों की रोशनी मेरी दोनों बेटियां ही हैं। अगर वही जीवन में खुश नहीं रहेंगी तो मैं आंखों का इलाज करवा कर क्या ही करूंगी।
साधना अपनी आंखों के इलाज के पैसे और सारी जमा पूंजी राशि की शादी में लगाकर उसकी धूमधाम से शादी करके उसकी विदाई कर देती है। राशि का ससुराल काफी अमीर था, इसलिए वो ऐशो आराम से अपनी जिंदगी जीती है। वहीं दूसरी तरफ
मेरी पढ़ाई अब पूरी हो चुकी है, इसलिए मैं अब शहर जाकर नौकरी करना चाहती हूँ। लेकिन महक बेटा, अगर तू शहर चली गई तो मैं यहाँ अकेली रह जाऊंगी, तेरे बिना मेरा क्या होगा? आप फिक्र मत करो, मैं इसीलिए ही तो शहर जा रही हूँ ताकि मैं मेहनत करके पैसे कमाऊं और आपको एक अच्छी जिंदगी दे सकूं।
महक नौकरी के लिए शहर चली जाती है, वहीं बेचारी बूढ़ी साधना अकेले रह जाती है और अपना गुजारा चलाने के लिए कच्चा आम मसाला बेचती है। कुछ दिनों तक तो महक और राशि अपनी बूढ़ी माँ को कॉल करके उससे उसका हालचाल पूछा करती थी, लेकिन अब कुछ वक्त से दोनों बेटियों के कॉल आने साधना को बंद हो जाते हैं।
साधना, तुम इतनी बीमार हो और तुम्हारी दोनों बेटियां हैं कि आने का नाम नहीं ले रही हैं। लगता है वो दोनों तुम्हें भूल गई हैं। नहीं विमला बहन, ऐसा नहीं है। राशि का तो तुम्हें पता है, शादी के बाद उस पर कितनी जिम्मेदारी आ गई होगी, और महक तो नौकरी की वजह से मुझसे मिलने नहीं आ पाती है। लेकिन तुम देखना, जल्दी ही मेरी दोनों बेटियां मुझसे मिलने के लिए आएंगी।
साधना बीमार हालात में अपनी दोनों बेटियों के आने की राह देखती है। वहीं उसकी दोनों बेटियां तो अब ऐशो आराम से अपनी जिंदगी जीती हैं। शादी के बाद राशि हर दिन पार्टी, क्लब, शॉपिंग करना, नई जगह पर घूमना और महक जॉब के साथ साथ एक अच्छी लाइफस्टाइल जीती हैं। और इसी बीच दोनों ही अब अमीर बेटियां अपनी बूढ़ी और गरीब मां को भूलने लगती हैं।
महक बेटा, तू कब शहर से वापस आएगी? तेरी बहुत याद आती है। मुझे टाइम ही कितना हुआ है, आ जाऊंगी। और कितनी बार कहा है आपसे कि इस वक्त मुझे कॉल मत किया कीजिए, पता है ना कि मैं जॉब पर रहती हूँ। अब कॉल रखिए आप।
इतना बोलकर महक कॉल कट कर देती है। महक का जवाब सुनकर साधना को बुरा तो लगता है, लेकिन वो अब अपनी बड़ी बेटी राशि को कॉल करती है।
हाँ बोलो माँ, क्या हुआ? राशि बेटा, महक तो काम की वजह से मुझसे मिलने नहीं आ रही है, लेकिन कम से कम तू तो आ जा। पता है दो हफ्ते से कितनी बीमार हूँ, तो दवाई लेकर खा लो ना। अब हर छोटी छोटी बात के लिए मुझे कॉल करना जरूरी है।
अपनी दोनों बेटियों के ऐसे जवाब को सुनकर साधना अंदर ही अंदर बहुत दुखी होती है और आंखों में आंसू लिए अपनी छोटी सी कुटिया में चली जाती है और हमेशा की तरह दो वक्त की रोटी खाने के लिए कच्चा आम मसाला बेचने के लिए निकल जाती है।
कच्चा आम मसाला ले लो, कच्चा आम मसाला। अरे भाई साहब, कच्चा आम मसाला ले लीजिए, बहुत ही मजेदार और स्वादिष्ट है।
अरे अम्मा, आप ऐसी हालत में और इस उम्र में इतनी धूप में ये सब काम क्यों कर रही हैं? क्या आपके घर में आपके बच्चे नहीं हैं?
है ना।
अरे बच्चों के रहते हुए भी आपको ये सब करना पड़ रहा है, मुझे तो आपकी हालत पर तरस आ रहा है अम्मा।
कस्टमर की बात सुन साधना को वो पल याद आने लगते हैं जब वो कड़ी धूप में मेहनत करके अपनी दोनों बेटियों का पेट पालती थी, उन्हें पढ़ाती थी और उन्हें कभी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होने देती थी।
यार गर्मी में ये ड्रिंक पीकर तो मजा ही आ गया। Neeraj, I am so happy कि आप मुझे इस गर्मी में घुमाने के लिए इन वादियों में ले आए।
जहाँ साधना की दोनों अमीर बेटियाँ ऐशो आराम से अपनी ज़िंदगी जीती हैं, वहीं साधना।
आह, ये जोड़ों का दर्द तो फिर से बढ़ गया। और ये क्या, मुझे तो अब कुछ ठीक से दिखाई भी नहीं दे रहा है। लगता है आंखें पहले से भी ज्यादा कमजोर हो गई हैं।
साधना अपने जोड़ों का दर्द संभालते हुए जैसे ही खाना बनाने के लिए चूल्हे के पास आती है तो अचानक सामने रखे बर्तन से टकराकर गिर जाती है, जिससे उसके घुटने पर बहुत चोट आ जाती है।
आह, हे भगवान, ऐसे दर्द देने से अच्छा है कि तू मुझे अपने पास बुला ले। पहले तूने मेरी दोनों बेटियों को मुझसे अलग कर दिया और अब ऐसे तड़पा रहा है।
ऐसे ही समय गुजरता रहता है और अब धीरे धीरे साधना की तबीयत पहले से और ज़्यादा खराब हो जाती है।
लगता है चक्कर आने वाले। हे भगवान, क्या करूं? सर घूम रहा है बहुत तेज।
साधना रोज की तरह कड़ी धूप में कच्चा आम मसाला बेच रही होती है कि तभी उसे अचानक चक्कर आ जाते हैं, जिसे देख सभी लोग उस पर पानी के छींटे डालकर उसे होश में लाते हैं। अरे अम्मा, आप ठीक तो हैं? ये लीजिए पानी पीजिए। सभी लोग साधना को पानी पिलाकर उसके घर तक उसे छोड़ देते हैं। साधना की दिन पर दिन बिगड़ रही हालत को देखकर विमला को साधना के लिए काफ़ी बुरा लगता है, लेकिन वो चाहकर भी कुछ नहीं कर पाती। ऐसे ही काफ़ी वक्त गुजर जाता है।
अच्छा हुआ आज हमने मिलने का प्लान बना लिया, वरना शादी के बाद तो तुमसे मिलना ही नहीं हो पा रहा था। वो तो है, चलो कुछ खाते हैं, मुझे तो बहुत भूख लग रही है।
दोनों बहनें एक बड़े से फाइव स्टार होटल में जाकर खाना खाती हैं और काफ़ी सारी शॉपिंग भी करती हैं, जिसके बाद दोनों कार में बैठकर निकल जाती हैं। तभी अचानक रास्ते में राशि को विमला दिखाई देती है, जो उसकी माँ की जगह बैठकर कच्चा आम मसाला बेच रही होती है।
ये तो विमला काकी है ना, लेकिन ये यहाँ क्या कर रही हैं और माँ कहाँ है?
दोनों बहनें जल्दी से एक कार से उतरती हैं और विमला के पास जाती हैं।
अरे विमला काकी, आप यहाँ? आप माँ की जगह कच्चा आम मसाला क्यों बेच रही हैं और माँ कहाँ है? बस अपनी मौत का इंतजार कर रही है। काकी, आप कैसी बातें कर रही हो और आप इतने गुस्से में क्यों हो?
महक और राशि के पूछने पर विमला उन्हें सारी बात बताती है, जिसे सुनकर महक और राशि की आँखों में आँसू आ जाते हैं और वो दोनों बहनें जल्दी से भागती हुई अपनी माँ के पास जाती हैं और देखती हैं कि उनकी माँ की बिल्कुल मरने जैसी हालत हो चुकी है।
राशि, महक, तुम दोनों आ गई। मुझे यकीन था कि मेरी बच्चियां जरूर आएंगी। हे भगवान, हमसे क्या गलती हो गई? अपने ऐशो आराम में तो हम आपको भूल ही गए। हम उस माँ को भूल गए जिसने कड़ी मेहनत करके कच्चा मसाला बेचकर हम दोनों को पाल पोस कर बड़ा किया था। माँ, हमें माफ कर दो। हम जानते हैं कि हम आपकी माफी के लायक नहीं हैं। नहीं बेटा, ऐसा क्यों कह रही हो? भला एक माँ भी क्या अपनी बेटियों से गुस्सा हो सकती है? तुम दोनों आ गई, बस यही मेरे लिए काफ़ी है।
दोनों बहनें अपनी माँ के गले लग जाती हैं, जिसके बाद वो जल्दी से अपनी माँ का अच्छे से इलाज करवाती हैं और अपनी माँ के लिए एक छोटा सा घर खरीद कर उसमें अपनी माँ के लिए सारी रहने की सुविधा भी करती हैं। साथ ही साथ अब अपनी माँ के लिए एक छोटी सी दुकान खोल देती हैं, जिसके अंदर बैठकर उनकी माँ आराम से कच्चा आम मसाला बेचती हैं। वहीं अब दोनों बेटियाँ अक्सर अपनी माँ से भी मिलने आती हैं।